दोस्तों मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है अब अम्चन से हो गई एक थोड़ी सी गलती तो मैं सीधा पॉइंट पे आता हूं पिछले तकरीवन दो महीने से यह अगस्त एंड चल रहा है अगस्त खतम होने वाला है और मैंने जुलाई च्यार को जो अपना य सब्सक्राइब करते हो तो वह रिसेंट ट्रांजेक्शन में आ जाता है और बाइचंस की बात क्या हुई कि जो आपका साथ में जो मेरा यहां पर ग्रोसरी श्क्रोन वाला है उसका नाम है सोनुडेरी तो जब मुझे उसको पेमेंट करने थी पाथ जुलाई को तो मैंने सीधा सीधा रिसेंट ट्रांजेक्शन में गया उसका नाम आ रहा था सोनु क्योंकि उनकी डॉटर का भी नाम जो ग्रोसरी श्टोर वाला है सोनु है बट उनके सारे मुबाइल नमर मेरे पास में है बट ओ तो तो आज कि भी लाँ पास में डिली फो गया तोพुष बहूँ यस संड़े हैं आज ही आज मेरे को ध्यान आया कि आर मेरे का यार इससे दो आठ जार रोपे लेने हैं क्योंकि मैंने जो इनको गल्ती से इतनी सारी पेमिट्स कर दी हैं और बाइचास की बात है उस ग्रोसरी स्टोर वाले ने भी जो है भाईया ने मुझे एक बार भी यह नहीं का कि आपकी पेमंट हमारे पास में नहीं आई है क्योंकि मैं उनको हर पेमंट की रसीद बेश देता था उस पर सोनू लिखा आता था अब उनको भी बाई मिश्टेक यह होगा कि यार सुनू है तो मुझे पेमंट आई होगी सारी तो उन्होंने भी चेक नहीं करा मैंने भी चेक नहीं करा कि वह सही जगह जारी कि नहीं जारी मेरे को पर सो रात को मैंने बैटके जब देखा कि यार चलो मोबाइल नंबर से भेजते हो मोबाइल नंबर से भे और उस बंदे को जो यह सोनू करके है बंदा यहां पर इस बंदे को जारी है आज क्या डेट बताएदी आज है आपके 28 अगस्थ 28 अगस्थ तक उसको लगातर पेमेंट जारी है तो फिर मैं कल परसो एक दो घंटे दो बहुत ज़ादा परिशान रहा मैंने का क्या करूं क्या को ही बंदा है या नहीं है या कोई और है क्या कि इससे पहले एक बार हम पानी के बाटर लेकर देखेंगे और पानी के बार लिय लेने के बाद paus करें मैं इसको दिखाऊंगा मैं इसे जरूर पैसे वाफिस मांगूँगा मैं अभी आपको एक चीज दिखाता हूं देखो मैं इसमें अपना पेटियम का खोल लेता हूं यह देखिए और यहां पे जो है टू मुबाइल नंबर मैंने क्लिक करा तो टू मुबाइल नंबर में आप देखो कि अगर तो इसमें यह देखिए सोनु उपर लिखा आ रहा है मैंने इसको प्रेस कर देता हूं अब इसको यह सारी पेमिट जा रही है 1540,45,45,45,45,45 होती मेरे सुबह की ब्रेट की जो हर्वेस्ट की ब्रेट आती है 45 रूपीज की पंदरह दो चालेज बाजरा मकी वेगरा की पेमिंट है जो पक्षियों का बाजरा मकी जाता है 311 इस तरीके से ये सारी पेमिंट्स है ठीक है अब ये इस बंदे को गई हुए है अब मैंने पता कहां से लगाया कि भाई ये कहां का है बंदा एक मिनट इसके चले जाओ हिस्ट्री पे हिस्ट्री पे जाओ गए तो ये सोनो ऐसे लिखा आ रहा है मेरे बस में नमबर पूरा नहीं आ रहा है और जबकि यहां पे आप देखो गे इसने लिखा गेट नमबर चार पूसा रोड यानि कि ये मैंने काफी जोड डाला तब मैंने चार जुलाई की भी डेट देखी कि यार चार जुलाई की डेट को क्या पढ़ रहा था मंडे पढ़ रहा था उस टाइम पे मुझे ध्यान आया बच्चों की स्कूल वगएर नहीं खुले थे तो चार जुलाई ये देखे चार जुलाई की 210 ये मैंने इससे कुछ पर्चेस कर रहा था उसके अलावा बाकि ज चार जो अपना जो सोनुडइरी वाले भाहई यह देखिए यह है एक हजर पचास अब यह मैंने दी है इसको सोनुडइरी और अब आप आज這裡 यह नों की पदाए सब भी मैं आपको दिखा करके यह उन्होंने बता दिया होगा इस तरीके से मेरे पास में यहां पर इनकी न सारी बिलिंग वगएरा आती रहती है यह देखो चना की दाल 35 रुपए 26 रुपए यह ठीक है मगर जो एक बंदा बर्गर या रोल्स या सेंडविच भेज रहा है उस बंदे के बास में 1500 रुपए 900 रुपए 300 रुपए चलो 300 रुपए तो जा सकते हो कोई बाद नियुकान खुली भी नहीं है पंदरा सो रुपए का कौन समान लेता है और रेगरलर ली एक नंबर से पेमेंट आ रही है तो भाई तो कम से कम पेटियम पे मुझे मैसेज तो डाल भाई सब कौन हो आप जो मुझे पेमेंट दे रहे हो मेरे तो दुकान खुली भी नहीं है मेरे तो रात को बंद होने के इमान दारी का कुछ तो अब जो है मैं जाके एक बाद उनसे पाने की बोटर लूँगा क्योंकि अगर मैं डिरेक्ली उनको बोलूँगा कि ला भाई अपना पेटियम का स्कैन का क्यों क्यों दिखा हूं भाई मैं स्कैनिंग के लिए वो तो ये नंबर भी नाट जाएगा क लिए नमबर भी मेरा नहीं तो ख्रीदेंगे कुछ निरुम के और उसके बाद में उसके पास में जा के यार यह यह बात है और मैं उसको सारा केस अराम सेीस संजाओगा कि गलती से तेरे पास में पैसे तो मेरे को यह पैसे रिफंट कर दो आप चालेको को दिक्कत ने है त जाके सारा टोटल आ जाता है, तो अपनी तरफ से पुरी-पुरी कोशिश रहेगी, नहीं मानते हैं, इमानदारी का देखो, सबसे पहले तो मेरी दिबाग में यही आया कि भाई बंदा हो सकता है, ना भी दे, क्योंकि इमानदारी का जमाना नहीं है, आज के टाइम पे, कोई अगर वो पैसे नहीं भी देगा, तब भी जो यह सोंडेरी वाली भाईया, इनको मैं पेमेंट जरूर दूँगा, कोई बात नी, मेरे साड़े आठ हजार को नुकसान हुआ, आठ हजार तीन सुरुपे का नुकसान हो, मैं सहलूँगा, कोई बात नी, मगर मैं अपना इमान नहीं मानते हैं, तो मुझे नैचल सी बात है, लो आन ओर का भी सारा लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर देखो, आप अपने हग के लिए नहीं लड़ोगे, क्योंकि अगर आपके साथ में कुछ गलत हो गया, मैं क्या रहा हूं, मैंने इंटेंश्टली नहीं करा, मैं अगर म वापिस चाहिए, तो मैं अपनी तरह से पूरी कोशिश करूँगा, बाकी देखते हैं, क्या होता है, अब अपने ने यहाँ पे, जो करोलबाग का एरिया है, करोलबाग में अपने ने गाड़ी पार कर दी है, क्योंकि जो मेट्रो शेशन था ना, वह ऐसा मेट्रो शेशन क नीचे तो बहुत ही तकड़ा होता, क्या करते है, यह बिलकूल भी मतलब पारकिंग की स्पेस वगरा नहीं थी, तो अब चलते हैं, तो बड़ा सा मैं पानी बानी पे लेता हूँ, और चलते हैं, अबना मेट्रो के वहाँ पे पारकिंग पे और भाईया को बोलते हैं, पहल पे लिए था, मैंने उनसे साड़े नौ या नौ बीस ऐसी कुछ पे मैंने जा के मेटी पे ट्राई करा था, जो कुनसा वाला राजंदर पलेस वाला हां, उस वाले मेट्रो सेशन के वहाँ पे, तो मैं उनमें अंदर गया, खुला तो बट बड़ी आमेटी, बड़ो नहीं से पहले हम उपन नहीं करेंगे, तो ग्यारत बड़ी से पहले मुझे सर्फ करने से माना करते हैं तो भूंग लग रही थी, तो उस टैम पे पहली बार मैंने इन मेट्रों के यां से लिया था, अब चलो भाई, इतनी सरदर्दी हो गई, आप चलो जादे टाइम ने लगाते मेरे पास में है, तो चलते हैं, आजो चलते हैं, अब अपनी ये वाली दुकान है, मेक्रो सेवा की, और ये अपनी करूल बाग के मेक्रो सेशन के पास बढ़ दिया, बहुत ही जादा नॉइस है या पे, एक बार इनका पीटेम का सामने लगाई हुआ, एक बार मैं स्कैन कर के देख लेता हूँ, अब इसका आरा भाई का नाम लिखा माजन, जो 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 आपन हो आए हैं दुकान पे, मनलब जो अपनी वे शॉप दी, जहां पे, आमने गलती से पेमंट कर दी, तो, जिस बंदे को आमने पेमंट करी है, ओहु, मैं मैं मुझे भाई, एसी चलाओ पहला दो, भाई वो बंदा तो गया हुआ है गाउं पे, तो अब जो है, रिकार्ड़ को नहीं है, वो बंदा तो गया हुआ हुआ है गाउं में, उसका जुगाट बाची करके, अमने नम्मर दो निक्टवा लिया, तो, वहां भी वो मुझे के दाम के पैसे मैंने वाँ पे पेमन कर दिया है, वो भी मुझे, उसको मेरी इमानदारी है, कि मैं दू न दू मगर मैं जरूर दूँगा, चाहे ये बंदा मुझे पेमन वबिस करे ना करे, नहीं करेगा, तो यह है भाईया, इमान के बैठ जाएंगे, यार, जो है अपना की अपनी किस्वत में लिखाते है इतना लॉस, तो कोई बात नहीं, कहीं चोटने ही लगी, भगवान की दिया से बिमार इमार नहीं हुए, तो चलो, यह लॉस निकल गया, कोई बात नहीं, ज्यादा मोटा नहीं है, उसने मेरे को वाबे में बैठा था, तो वाबे म तो अब यह देखते हैं, वाइसा 3,700 रुपे यह बंदा पेमेंट कर पाता है कि नहीं, लेट उस कॉल हिम, यह मिला दिया, हमने कॉल कर दिया, लाउट स्पिकर पे, यह बंदा गाउं पे गया हुआ है, तोड़ा सा पंका स्लो कर देता हूं, हेलो, हालो, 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 सोनु भाई बोल रहे है, आचा सोनु भाई, ऐसा है, मैंने जो है न, आपको पिछले जुलाई के महीने में और आउगस्त के महीने में, काफी सारी पेमेंट्स कर दी ती, गल्ती से मुझे किसी सोनु डेरी को करनी थी, आपके पास में हर महर हफते कुछ ना कुछ पेमेंट आ रही है 45-45 रुपे की अभी दो-तिन दिन पहले मैंने आपको 1540 रुपे भी भेज़े हैं और 45-45 रुपे रोज के कभी तकरीबन हर एक दिन छोड़के या हर हर दिन छोड़के मैंने आपको भेज रहा हूं वो गलती-गलती से आ रही है भाई साब आपके पास ना पेमेंट क्योंकि मेरे घर के पास एक सोनू डेरी करके दुकान है मुझे उस दुकान में पेमेंट करनी थी और जैसे यहां से मैंने एक बार बर्गर लिया था तो वो नाम इसमें आ गया था तो गलती से मेरे वो सारी पेमेंट्स आपके पास में चली गई है लेकिन 1545 का तुँ आया ईया लेकिन 1500 का कुई ऐसा पेमेंट तु नहीं आए बडा सुbolु पंदरा सु चालीस रूपे का बीस अगस्त को नहीं बाई आप अपना अकाउंट में देखो, आप उसमें पेटेम में जाओ भाई साब, उसमें ही मैं ही देखके उसमें से ही बोल रहा हूँ, 311 भी बेजे, 910 भी बेजे, अगस्त के महीने में, मैंने टोटल भी लगाया, अगस्त के महीने में आपको 3700 रुपे की पेमेंट जारी है, और जुलाई के महीने में आपको जारी है, 4400 रुपे की पेमेंट, जो कि सारी उस बंदे की दीज, दूसरे बंदे की, जिसको मुझे दूसरे को देना था, ये साब गलती से हो रहा था, तो ये बात है, तो पेला हम चेक करना है, देख रहे हैं, हाँ, हाँ, आप चेक कर लो जिस नमबर से मैं कॉल कर रहा हूँ, इसी नमबर से मैंने आपको पेमेंट बेज रखी है, हाँ, जी भाई साब, नहीं, पंदरह सो चालिस का तो कोई पेमेंट नहीं है, पंदरह सो चालिस की, यार, बीस अगस्त में देखो न, बीस अगस्त दो हज़र बाइस को बेजे हैं, नहीं है, नहीं है, नहीं, पैथालिस पैथालिस की है, हाँ, तीन सो कुछ रुपे का है, ने ने यार आपको इसी नंबर पेमेंने 1540 की भी पेमिट भेजी है 311 की भी आई ए न 11 अगस्त को 11 अगस्त को 311 की आई ए 8 अगस्त को 910 की भी आई य'S 12 अगस्त को हैne 301 ने ने आप मेरे नमबर पे नहीं देख रहे रहे मैं एक रुपए आपको भेजता हूँ, आप मेरी चैट में जाके देखो, मैं आपको हेलो भेजता हूँ, आप उस चैट में देखो, एक मिनिट ना, अब आपके बास देखो हेलो आया होगा मेरी तरफ से, आगया हेलो? आप तो गया, लेकिन इसमें 15 जो 40 बोले वो नहीं है, भाज़ा आप उपर जाओ ना थोड़ा सा, 311 है, 311 भी है, 1540 भी आ रहा है, इस चैट में देखो ना, आपके पास में आ रहा है सारी पेमेट, देखो आप ध्यान से, 1540 बीस अगस्त की दिखा रहा है यहां पे पेमेट देखो, इसमें आप ओपन भी करोगे, भूल कहां से रहा है, मैं तो दिल्ली से ही बोल रहा हूँ, यह आपका जहां पे करूल बाग में, आपका जो मेट्रो शेशन के नीचे दुकान थी, वहीं पर उसके पास में रहता हूँ, तो मैं उस टाइम पे जाते हुए, गलती से एक बार मैंने स्कैन कर दिया था, तो उसके बाद में बस वही है, गलती से मतलब जो है, वो सोनू और सोनू डेरी में मेरे को कन्फूजन हो गया, तो मैं आपके उसमें भेसतारा गलती से, आप इसमें टोटल लगाओ, देखो, आपको कितनी पेमेंट आ रखी है, पंदरहसो चालिस भी है, नौसो भी है, है, और जुलाई में चारजार चारसो की पेमेंट गलती से मैंने कर दी, यह परसो रात को मैंने जब ध्यान से देखा, कि मैंने का यार मैं उस बंदे को सोनु डेरे वाले को मोबाइल नमबर से भेजू, तो मोबाइल नमबर मुझे आपका मिला नी उसका मिल रहा था वो वाला, तब मुझे पता चला यार यह तो बड़ी बेहंकर मिश्टेक हो रही है दो महीने से, और चलो मेरे से भी मिश्टेक हो रही, दुकांदर से भी मिश्टेक हो रही, आपने भी कम से कम बोला नहीं मुझे भाई साब कहां से पेमेंट कर रहे है, मेरे को चैट में बोल देते ना कि जी आपकी पेमेंट आ रही है आपको नो भाइसाब क्योंकि मेरे जैसे सॉप पे जब थे हम तो वहां पे तब सारा सब इसी में करते थे तो ऐसे थोड़ी पता चलेगा अव किमीं उसको ये मेरे थे तो यहीं अनके चैट से वहां के तजो टेंट आपके बीड़े विए हुआ में दे पशलाओ く 13 जुलाओ के बाद में फ्रक आपोड़ी है इसे सारश मंदय कर बाद मोंति वहां सब्साज्या को आप अप आप अब बाकी तो ये इमहंदारी की बात है और मैं क्या बोलो आपको आप आप देख लो आप जो है मेरे को वापिस दोगे तो देदो जी बड़ी महरवानी होगी क्योंकि जिस बंदे की मेरी पेमेंट है आठ जार एक सोगी टोटल हम भी काउंटिंग कर लें हाँ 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 जुलाई है तो क्या कर सकते फिर हम तो जोग पर है नहीं यार भी नहीं बैसाब आप तो जोग पर नहीं मगर जितना जैसे जो आ रखा है जब आप कम से कम दुकान पे नहीं थे तो चलो उसके पहले का तो एक अलग बात है मगर उसके बाद का तो आपका ये सारा बेकार का वो आ रहा है ना तो ये तो आप मुझे वापिस करीदो इसमें तो मतलब ऑप्सन हम बंद किये तो हमें पता थोड़ी चल नहीं नहीं मैं आपकी बात चला समझ गया देखो गल्ती मेर से भी हो गई आपके यहां पे भेज के और गल्ती जिस दुकान दार को भेज नी थी उसकी भी थी कि उसने मुझे पता है नहीं कि भाइसाब आपकी पेमन्नी आई क्योंकि मैंने ये उसकी लड़की का नाम तोड़ी थोड़ी सबसे गलती होगी जदा गलती मेरी है मैं तो मानी रहो अपनी गलती मगर यह भाइसाब देखो मेरा भी हार्ट मेरा भी बड़ा मेहनत का पैसा है तो देख लो जी आप वापिस कर दो तो बड़ी महरबानी होगी आपकी सर कर तो सकते हैं लेकिन बड़ अभी नहीं कर सकते हैं अच्छा अभी क्योंके हम जॉब पे भी नहीं हैं गौँ में जानतों देवार था खर्चा बगएरा कोई बात नहीं जब आप आजाओंगे वाप इसतब आप कर देना आज आएंगे दिल्ली में जॉब पे सेटल हो जाएंगे तो कुछ दिरे दिरे आपका कर दोंगा चलो कोई बात नहीं आप देख लो आप आजाओं देख लो जैसे भी क्योंकि जो दुकान दार है उसको त सब् Melbourne कोई बात भी मया आपके पास में सब्ने पर 25 से 30 से तोड़े तोड़े कर रहां गया है ना फिर जैसा होता है फिर 30 मंशिप शूलय है जुलाई के बास भी करूँगा, क्योंकि उससे पहले, जो अमांट आपका आता भी था, उसमें हैड होके, दुकान वाले मालक के पास जाता हो, चलो कोई बात नी, भाइसा है, पर यह कुछ नहीं हख कर सकता है, क्योंकि भाई, वह मेरे पास नहीं आए, वह मालक के पास चला कोई बात नि को अई समान लिया ये लिया वह लिया अब देखो ये तो मैं ही जानता हूं और ये सच्छा ही आ पर जानते हैं कि कोई बात नहीं अब क्या कर सकते अब जो है ना जद 30 जुलाइ के बात कहें दे दे आपको जैसा मन करेगा वैसे देदे ना बाकी तो जो इसको दुकान दर को पेमेंट करनी है वो तो मैं आज कल में पूरी करी दूंगा इसकी क्योंकि मैं वह भी गरीब आद में उसका हाग क्यों मारूं द्याद किसे था लोग आज जब दुकान से निकलते हैं, सारा सिस्टम बंद हो जाता है, क्योंकि वो दूसरा बंद चलाने लगता है, वो अभी में गया था उसकी दुकान पे, तो उनकी दुकान पे नमा, इतना ट्राजेक्शन होने के बाद, हम लोग को कुछ दिनों तक कैस बैग मिलता रहत तो वही आता है, तो मैं वही समझ रहा था कि हाँ, कैस बैग आरा है, मैं तो आपकी बात समझ गया, बट आप यही ए, पता भी किया किस से, मैंने पूछा कि मेरे पास आमाउंट आरा है, तो वो खुद ही बताया, कि नहीं सर, वो कुछ पैसे रूखे रहते हैं, तो कुछ अब वही है देख लो जो भी हो सकता थोड़ा थोड़ा करके भी आप देख ले ना जैसे आपको ठीक लगेगा मैं तो जादा कुछ नहीं बोलता है इसमें क्योंकि मैं अपनी खुद की गलती मान के चल रहा हूं अब यह है कि छोटा अमाउंट है इससे तो मैंने बहुत बड़ा सबक ले लिया कि आगे से पूरा नंबर वेरिफाय करके तभी आगे पिमन दूगा मैं तो अब वही है अब आप यही है कि अपना चलो आप बंदे ठीक मिल गए कि आप अपना वापिस कर दो जो भी होगा चल अब अब यह तो बात हमारी उनसे हो गई अब यह तो बात हमारी उनसे हो गई अब इसके बाद में यह यह बंदा जो कह रहा है यह गंदा कह रहा है भाई इससे 30 जुलाई से पहले का जितना पैस है 4400 रुपे वो तो कहा रहा है चला गया है मालिक के पास में मालिक भी कहेगा कि भाई सब आपने यह लिया होगा वो लिया होगा यह लिया होगा चलो उनकी बात हम मान गया 4400 गला मैं यतिनी मगजमारी नहीं करूगा आप इसके बाद में जो दुकान वाला कह रहा था कि जी आप उसको जुलाई अगस अगस का बोल देना कि अगस अगस का वापिस कर देगा जुलाई का तो नहीं है अगस अगस का तो ठीक है अगस का भी 3,700 रुपे है वो कहा रहा है 25 सप्टेम्बर को आपने सोनी लिया वो आ मैं तो भाई भाई को जुरूर दे दूँगा उसको जो अपने सोनी डेरी वाले भाई हैं उनकी में पेमट नी रोकूंगा बिलकुल भी 8100 मतला मुझे ट्ूटल में देने थे 8100 मतला दो महिने में और मेरे मर गये जुलाई के 4400 यहनी कि 8100 का माल मेरे को में 여기에 24600 रुपे में पड़ गया है अनाज वगहरा गया हूं और बाजरा मकी यह सब छीज 8100 का माल मेरे 2,500 में पड़ गया है क्योंकि देखो ज्यादा एक्षिन ले के कुछ करके इधर उधर कंप्रेंट करके कोई पाइदा नहीं है कि मैं फोन करूं पुलिस में फोन करूं यह करूं वो करूं तो भाई तुम्हारी मति मारें केजिती जाला 2 महिने से तुम भेज रहे हो मैं मेरी गलती मैं पूरी-पू कर देंगे तो वो भी थोड़े-थोड़े करके चलो अजार-दो-जार करके जैसे भी आएंगे मैंने इनको इसलिए कुछ नहीं बोला देखो ये लोग भी काम करने वाले ये भी गरीब आदमी है और जो अपना जो मेरे भाई सोनुडेरी वाले भाई है वो भी जो है काम करने दिन के मार्जिस में से पैसे निकालते तो मैं तो देखो किसी का extra निरोकोंगा मैं अब जा कि सबसे पहले में उनी कुह बताऊंगा ये बात प्तव खापी के नचिल सी बात,भी तो दिन का टाइम हो ब्रहोंगे, दिन का टाइम ओरु अब आगे से देखो मैं तो अब एक एक रूपे बड़े हिसाब से ट्रांस्वर करूंगा बड़ी तगड़ी चोट लग गई है तो 4400 में तो यार हैड़ दौर होके आ जाते है डीजल जल जाता आराम से कोई बात नहीं जो निकलने होते हैं वो निकलने होते हैं मतलब जो पैसे जाने होते हैं जाने होते हैं भाई हो सकता है कोई पहले का कभी का कुछ हो मतलब अगर पहले की बात करें अब जैसे अम एस्ट्रोलोजी में जादा बिलीव करते हैं जो सकता भाई पिछले जराम कोई करज और ज वाद कर दो कहा दों है कर जो न निखल गया या कहीं डॉक्टर के जाने दें चल 4400 इसके चलेगे कोई बात नि कर चलागा चलो छो चोड़ जो ख़ो किःदो एक जो करचा होना होता है तो होना होता है मेरे दुखानवाला ये भी बोल रहा था मेरा फेस मताने देना बस सामने मेरा बताना विबत मैं चलो ठीक है जी आपका बताएंगे नि कि कहां से क्या है क्या निये आपका कुछ ऑनलाइन कुछ दिखाएंगे निये वो चीज निये बड़ आपके सामने ये प्रूफ है बाकी मैं अन भाई साब को मैं दे दूँगा पेमेंट अब घर जाके आज तो भी मेरे पास भी नहीं है एक दू दिन में आएगी पेमेंट भी मेरे पास है तुम छलते है फ़ाए अपना घर चलते वापेस और फेर आगे खा पीके उनसे भाई से मिलके न फिर अपना बात गरते हैं जय शिरी राम, एक चीज और, इसमें लोगों की कमेंट्स ये भी आएगी, भाई, तुमने बेब कुफी करी, तुमने ये तुमें आता नहीं है, ट्रांसेक्शन करना, ये वो पने नहीं, नेगिटिव कमेंट्स भी बहुत आ सकते हैं, बट कोई बात नहीं भाई, आने तो, म मैंने सिर्फ डेस्टेम नहीं लगा था, ना मेरा मोबाईल रिकॉर्डिंग पे उन था, तो मैंने दो हॉरन बजाए, तो वो क्योंकि काफी देर होगी थी, वो पता नहीं फास्टाइक पता लवाने था, यूपी की गाड़ी थी, और साथ में वो बना मोबाईल दे रहा है कभी कुछ कर रहा, कभी कुछ कर रहा, पीछी तो पूरी कतार लगी है, वो भी औरन बजा रहे, मैंने दो बार औरन के बजा दिया, वो भाई बार जो है निकल लिगया लटने के लिए, कि भाई क्या बात होगी, ये वो उसके बाद में गाड़ी अगर लगा के भी खड़ा पर रहे, मैं दो बात है, ये वो भाई बात कर लूगा, ये अपना पेमेंट दो क्योंकि मैंने जब पेटेम पर देखा तो कुछ अलग तरीक से तक है ने जब हैलो बोला तो उन्हेंने ब्लू टिक माक आ गया एक तम, अब ब्लू टिक माक आते ही, ये सब कुछ आयोगा है पेमेंट ठीक है, तो उन्हेंने सोचा कि यार, कैश बैक आ रहा है, उन्हेंने डिसकस तो गरा है, वगर जिस मोबाइल नंबर से आ रहा है तो उसको रिपलाई भी तो कर सकते थे, चलो कोई बात नहीं, अब जो हो गया सो हो गया, तो इसलिए वो भी गरीब आदमी है, चलो थोड़े वो टाइम में मुझे समझ में आगया कि यार, गलती से बहुत मोटी पेमेंट उसको चली गई है, वो तो मैं अभी भी भी भेजी रहा था, एक साथ रुपे मैंने और भीजने थे, बट क्या हुआ, वो मैंने सोचा यार, चल इस बार जो है न, रिसेंट कॉं होगी, तो मैं कन्फ्यूज हो, भाई, ये तो होगी गडबड, चलो, कोई बात नहीं, तो अब देखो, मैं कोई पुलिस कंप्रेंड हो गया रहा, कुछ नहीं कर रहा हूं इस चीज के लिए, ठीक है, और भाई आ जाएगा 25 सप्तेम्बर को, और उसके बाद मैं, मैं उनको फोन ही कर लूँगा, क्योंकि देखो, यहां तक आने में भी अब देखो, डीजल भी कितना लग, पैट्रोल भी कितना लग गया, बेफालतू, मैं मैं बैट के रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूं, एसी भी चल रहा है, तो कोई फैदा नहीं है, वह आ जाएंगे, देखेंगे भाई मुझे पैसे उरके है, जो खर्चा लग गया, तो लग गया, अब चलते एक घर, आपकी कोई कमेंट्स हो, तो आप कर सकते हैं, आपने ने किसी को रोका तो है नहीं कुछ बोलने के लिए, कमेंट्स का सेक्शन ओपन है, तो चलो कोई बात नहीं है, अब जो कर्चा ल दुकान वाले बंदे ने तुरंट उसको कॉल कर दिया होगा, और उसने मुझे बोला, क्योंकि दुकान वाले बंदे का और उस बंदी की बात बिल्कुल सेम थी, कि जी में 30 जुलाई तक कर नहीं हो, तो तो यह कह सकता था कि आप एक काम करो, 30 जुलाई से पहले का मालिक से ले लो, तो ऐसा कह सकता था, मैं उससे ऐसा नहीं कहा, चलो कोई बात नहीं, आम मैंने का यार मैं कौन सा इन्वेस्टिकेटिंग ऑफिसर हो रहा हूँ, जो मैं जा के इतरा वेरिफाय करूँगा, इतनी मैं कून पुकाऊंगा अपना बेभालतूँगा, इससे अच्छा त तो यार, डिस्ट्रक्टिव काम की जगह, आप कंस्ट्रक्टिव काम में अपना कॉंसेंट्रेशन करो, पच्छी सप्तेम्बर के बाद वो बंदा आ जाएगा, वह सो कॉल कर लूँगा, दे देगा तो ठीक है, नहीं देगा तो भी मैं उसको छोड़ दूगा, मैं बूल ज मैं तो इसमें ये भी नी बोल सकता कि आपको वीडियो अच्छी लगे, तो आप लाइक और सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये तो भाई मेरे ट्रू इवेंट में बेच्ट है, आज अगस खतम होने वाला है, मतलब तेखो मेरे को टाइम मिलता तो मैं इसको इसको तो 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 सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये तो मैं तब गया था, महाजन कैसे लिखा रहा है, फिर मैंने केमरा बंद कर में को अराम से बठाया, उसको मैंने उसने पूरा समझा मेरे मेरे मेटर, तो समझ तो गया कि हाँ, आया तो गलती से है, अब पिछले महीने कभी समझ गया, 4,400 तो भी उसने सारा टोटल लगा है, कहारा चलो कोई बात दे जी, वो पिछले महीने का तो नहीं देगा, वो इस महीने का देदेगा, आप ले लो सही है, वह चल ठीक है जी, ले ले लेते है, अब वो कह रहा है, दे देगा, ठीक है यार, बाकी, देखते हैं जी, मगर दोस्त मैं यहां पतलो नहीं पतलो नहीं तो में मालिक का भी दे सकते था कि जया मालिक से बात कर लो में उसे बात कर ले तुम्हात कर लेता उसे घर कर लेता है मुझे अ boost , में है में जंडी है प्õ Danny की स्टेकिश और क्या पता चालो कोई बात मात नի दू अब खर्चा तो हो गया अपना और अब हम चलते हैं घर यहां पर भाईया को पैसे देखें पैसे तो मेरे पास में खुलने है भी नहीं शायद फिर मुझे बैटे भी उस करना पड़ाएगा इसले एडिटिंग इसमें जादा वीडियो में जाद मुझे कुछ करनी नहीं से यही ध है यह तो ट्रू इवेंट है भाई मगर मेरी बेवकूफी से मैं तो मान रहो मैंने बहुत बड़ी बेवकूफी कर दी खेर लाइब में पहली बार हुई है ऐसी आज तक इससे पहले कभी हुई नहीं तो गल्तियों से याद में सीखता है तो आप भी हमारी गल्ती से सीखें क्योंकि बहुत लोग ओनलाइन रखते भी नहीं अब मैंने थोड़ा बहुत रखा था भाई ओनलाइन चलो कोई बात नहीं तो हमारी गल्ती से आप लोग भी सीखें ओनलाइन ट्राजेंक्शन में इस तरीके से बिल्कुल भी ना करें थ्यान रखें और क्रॉस वेरिफाइ जरूर करें अब मैं उस दुकानदार वाले भाईया को वोलू मा भाई तुमने क्रॉस वेरिफाइ क्यों नहीं करा क्रॉस वेरिफाइ तो कर लेते मेरे दोस्त क्रॉस वेरिफाइ तो करते अब बताओ 8,100 का और वो 3,700 जो गए हैं यानि कि 8,100 का माल अगर मैं देखू अग मुझे कितना देगा कितना नहीं देगा तो टबल का पड़ गया मैं भाई देगो उनसो नुडेरी वाले भाई का मैं हक नहीं मारूंगा मैं देगो बगवान की देख यार इतना तो है यार इमांदारी का है इसले कोई दिक्कत नहीं है हा ना तो वो भी बिचारे मारजन प किसी चीज का चलो जी मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में यह तो मैं कोश्य करूंगा आज ही डाल दूंगा ठीक है जी जै श्री राम अपनी टोटल पेइमेंट पॉन एक बजे अपने ने गाड़ी खड़ी कर दी अपनी टोटल पेमेंट के दें चाले से गुरुपे ब मिल गए एक गंटे में अपना टोटल काम हो गया है चलो जी अब चलो घर की तरफ जै श्री राम चलो गाड़ी वाड़ी गुमा लेते हैं यार यहां पर पर चलते हैं अपना घर की तरफ बूर देखो भाई एक तो दिन तक तो थोड़ा बहुत वो रहता ही है एक दो दिन तक तो देखो थोड़ा सा मूड में वो रहेगा कि यार क्या हो गया क्या हो गया ठीक है दो एक दिन में अपने आभी ठीक हो जाएगा और क्या है अब बार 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 सोचते रहोगे तो बे फालतू की सरदर्दी होगी भाई को मैं बुला के बात दर लोग पांच मिनिट के लिए मिलना था आप से मैं बस आई रहूं वापिस ना इक बर मिल ले ना मिर से ना पांच मिनिट के लिए मिल ले ना मिर से एक बार आके पांच मिनिट के लिए मिल ले ना मिर से एक बार आके पांच मिनिट के लिए ना मिर से एक बार आके अरे नहीं कोई ब दोस्तों अब मैंने सो नोडे रे वेले भाई को पुला लिया था मैंने उनकी टोटल कैल्कुलेशन निकल वाली तो बहुत है कि इतना बत्ता है टोटल उनका मत रहा था एट जीरो फाइलो आठ हजार पचास पर बन रहा था यह तो थी मेरी तरफ से इमानदारी अब वही जिस बंदे के बास में गए है मैं से उन्होंने ऑन पूरी पेबन कारी है या नहीं करी है या वो किस तरीके से मेरी पेबन कार रहे है या मेरी फोन बॉल्स भी उठा रहे हैं या नहीं उठा रहे हैं इस तरीके से करके सारी में मैं पूरी टीटेलिक में वीडियो बनाऊंगा और इस वीडियो का भी लिक उस वीडियो में जरूर आल दूगा ताकि आप लोग को एक्तम से जो वीडियो नहीं तरीके से प्यार उनको समझना है तो उनको मैं सारी चीज पुरानी इस ओरिजिनल वीडियो का लिक डिस्क्रिप्शन को सबूट आदूगा अब देखते हैं उनको क्या रेक्शन लाता है क्योंकि देखों हर आतमी को पैसे आते वे अच्छे लगते चाहे वो उनके इनसान के कमाय हुए और यह होआँ अब यह उनके कमाय हुए थे ना यह उस जो अपना वह था शॉप वाला ओनर है 4400 कमाय होए है ठीक है फ्री फंड के पैसे केवेंगा अब उनकी इमानदारी के उपर है तो वो सकता है ये वीडियो देखके मेरे को जो वो शॉप की पर है वो भी मेरे पैसे व मांतरी के उपर देखो अपना समीर जिन्दा होना चाहिए अपना समीर जिन्दा होगा तो इंसान बढ़िया चलेगा सिंपल दिवाद मुझे तो यह पता है मैं तो 8000 रुपए को नहीं देख रहा हूँ अगर यह जो पैसे हैं सोरुड एरे वाले भाई बंदे को है कि तो मिन चाहिए कैसे भी देता मगर में और इयू को देंगे आ नहीं देंगे अब मेरिग वीडियो में बोक्त सकते हैं कि इस बंदे कंशीन से हो गया है रहेव इंडेशलीर तो अब वो भी आपने मली को मली कर सकते हैं मली आपको पाद त्रसप크 कर दिया है कि यहां क्यूंत बस्ता बडा पटेफ़िय। प्रिवस्ट नेट पे साच कर लो ब्राट के पैसे होते हैं। हर चीज का मैं बिल मैंने बाद में सब चीज होगा है। जो सॉनडेरी वाले भाई की चैट में बाए तो अब देखो। उन सब की इमानदारी के ऊपर है ये मैंने इमानदारी के ऊपर में वीडियो बनाई है अब मुझे ये चेक करना है अब दो मेने बाद तो वो मनता आएंगे सोनु भाई जो दिल्ली में आएंगे अब मुझे ये चेक करना है कि इमानदारी आज के टाइम पे तो ये टाइम कल मैं सबसे पहले जो है आठ जार रुपए दो आठ जार नो अजार रुपए भी आएंगे ना बस उससे पहले उन्हीं को निकाल के देदूंगों सुरूंडरी वाले भाई को मैंने का यह रिची आपके पैसे अपना हिसाब के लिए ठीक है उस टाइम पे जब मैं ऑक्टूबर सोनो भाई भी देखेंगे तो भाई आप की उपर है आप भी मेंद करने वाले आदमियों हम भी मैंनत करने वाले आदमिये यह मैं सोचना वहीं गाड़ी वाड़ी है तो मतलब कि जो है इसको ओड टरकाते रहो पैसे देते रहो की देखो मुझे अच्छा नहीं लगता अप आप मुझे उससे पहले आ के कॉल करतो हो भईया मैं आ गया हूँ ठीक है और जो है मैं आपको दे दूंगा इस तरीक तक उस तरीक तक और मैंने मालिक को भी कन्विंस कर लिया है और वो भी आपको दे देंगे पैसे इतने पैसे क्योंकि देखो आज के टाइम पर कमी किसी के आएक पांस में नहीं है मंगर यह उता है पस इमानदारी का है मैं जिस अतरक देखो इमानदारी पे चलोगे तो वो थाहे यह बहुत ऐना ड़ी, आपको पांस च्रुद हैम स्बूंदधरी लिए ग्षेदिये। उनुभाई को दे दूगा। ट्रश्ट को दे दूगा। आँग उसके बाद में देखते हैं। कि कितना खर्चा पड़ा अपने सर पर कितना नहीं पड़ा अब वहां से कितना रीकवरेबल हो पाता है नहीं हो पाता क्योंकि फूर्स में ज्यादा नहीं करूँगा तो दोस्तों आपको जो है मेरी वीडियो पसंद आए तो इवेंट पे पसंद आएगे तो तो मैं कुछ नहीं कह सकता तो आज के लिए मैं बोलता को बुडबाइ एंड टेक केर कल हम हासिर होंगे नई वीडियो के साथ में बगार ऑक्टोबर में भाई इसका सेकेंड पार्ट जरूर आएगा जब मैं आपको दिखाऊंगा कि सोनु भाई ने अपने जो पैसे हैं वो पूरी कोशिश करूँगा मैं उनसे फोन पर बात करूँगा अगर वो वीडियो में आना चाहेंगे तो मैं उनको वीडियो में भी शो करूँगा कि भाई फिर तो मैं खुद कहूंगा भाई ये तो बहुत ही मांदार है आज के टाइम पे हैं मांदार लोग ऐसे एक्सिस्टेंस में हैं क्योंकि देखो रील्स तो कोई भी बना दे रील्स बना के ये दिखा दो कि हाँ भाई हमने यहां पे पैसे दे दिये तो वो पीछे पीछे भागता हूँ आ रहा है आपके पैसे रहेगे आपके पैसे रहेगे पैसे भी सब रील्स में होता है आज के सब्तेम्बर में जो पेमेंट आएगी वो आप देख लेना वसा जो ऑक्टोबर में डालूँगा वीडियो जो अप्लोड करूँगा तो उसमें मैं आपको जो प्रूफ है उसके में दिखा दूगा कि हां जी जैसा मैंने बोला था इस वीडियो में मैंने वैसा ही कर दिया है चलो जी अब इस वीडियो के वैसी काफी लंबी हो गई है तो अपना आज के रहे गुट बाई एंड टेक केर कर मिलते हैं नहीं वीडियो के साथ में जैस श्री राम हर हर महा देव